Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम रिलायंस होम फाइनेंस कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी के शेयर प्राइस तीन रुपये अस्सी पैसा और एक दिन में ढाई परसेंट की तेज़ी देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में ढाई परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए। एक महीनों में साढ़े सात परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में साढ़े नौ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में साढ़े नौ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पाँच सालों में पचानवे परसेंट के नेगेटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो छियानवे परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए। ऑलमोस्ट इस stock में कंटिन्यूस गिरावट हमें देखने को मिल रही है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि यहाँ कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है होम फाइनेंस सेक्टर में वर्क कर रही है, यानी कंपनी का जो मेन बिजनेस है अफोर्डेबल हाउसिंग कंस्ट्रक्शन फाइनेंस से रिलेटेड लोन प्रोवाइड करना है। मार्केट कैपिटलाइजेशन एक सौ बयासी करोड़ का है। stock का लो दो रुपये पैंसठ पैसा, stock का छः रुपये छियासी पैसा। बुक वैल्यू एक सौ तेरह रुपये नेगेटिव है। आर ओ सी छियासठ परसेंट नेगेटिव, प्रमोटर होल्डिंग अड़तालीस परसेंट है और बारह हज़ार सात सौ करोड़ का डेप्ट है। यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की, तो आप यहाँ देख सकते हो सेल्स में काफ़ी गिरावट देखने को मिली और अभी जून की जो सेल्स है उसमें थोड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है। और यहाँ पे एक्चुअल प्रॉफिट लॉस की बात करें तो कंपनी को काफ़ी ज़्यादा लॉस देखने को मिला है। कंपनी का लॉस 4,500 से 140 करोड़ देखने को मिला। यहाँ पे year on year basis sales की बात करें तो सेल्स में भी काफ़ी गिरावट देखने को मिल रही है। और यहाँ पे प्रॉफिट लॉस की बात करें तो कंपनी का जो लॉस है वो काफ़ी ज़्यादा और बढ़ते हुए देखने को मिला है। बैलेंस शीट में कंपनी के रिजर्व्स कंटिन्यूस नेगेटिव हमें देखने को मिले और बोरिंग्स काफ़ी ज़्यादा है 12,700 करोड़ के। यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की तो कंपनी के प्रमोटर्स भी इस कंपनी के शेयर्स कंटिन्यूस बेच रहे हैं। पब्लिक होल्डिंग की बात करें तो 47% की पब्लिक होल्डिंग देखने को मिली। एफ आई एस के पास 2% के स्टेक्स हैं और डी I S के पास 1.56% के स्टेक्स हैं, जिसमें से 1.54% के स्टेक्स एल आई सी के पास हैं और बाकी जो आदित्य बिरला सन ट्रस्टी के पास इस कंपनी के शेयर थे उन्होंने यहाँ पे बेच दिए हैं। तो ऑल ओवर इस कंपनी के जो फंडामेंटल्स हैं काफ़ी ज़्यादा वीक हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर आप ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हो जिस कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी वीक है तो आपका पैसा काफ़ी ज़्यादा लॉस हो सकता है और आप यहाँ देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ भी है। तो क्या आप इस कंपनी में इन्वेस्टर हो? नीचे comment कीजिए। Thank you.